इस शरीर में आना हमारे हाथ से हमारे नियंत्रान से बाहर है इस शरीर से जाना भी हमारे नियंत्रान से बाहर है किवल एक चीज हमारे हाथ में शरीर में जीवात्मा के आने का नाम जन्म है शरीर छोड़ देने का नाम मृत्यू है इस शरीर में आने और जाने के बीच की जो अवध ही है जो समय है वो जीवन कहलाता है शरीर में आना हमारे हाथ में नहीं जन्म हम कहाने कैसे शरीर में नहीं ये हमारे हाथ में नहीं मृत्यू हमारे हाथ में नहीं आने और जाने के बीच का जो समय है वो हम किस तरह गुजारेंगे वो हमारे हाथ में है अगर कोई 102 वर्ष तक जीना चाहे तो उतनी लम्ली उम्र पाना भी कुछ हमारे हाथ में कुछ उस इश्वरी रिवस्था के हाथ में बहुत कुछ तो DNA से तै हो जाता है कि हमारा इस शरीर कितनी देर तक चलने के लिए बना है फिर उस शरीर को हम अच्छे खानपान, अच्छे भोजन, सैयम, व्यायाम, इच्चादी के द्वारा उस शरीर की स्थिर्टा कुछ समय तक और बढ़ा सकते हैं उल्टा सिधा खान पान करके तमाख रूश राद इच्चादी दुर्वेस्नों में थास्तन को मुर्कम भी कर सकते हैं सब की इच्छा और कोशिश करना लेकिन अगर सक्रिय न रहते पो तो जीने की कोशिश छोड़ो इच्छा भी मत करना कुर्वन्य वेह कर्मानी जिजी विशेच छपन समाह सौबर्श और उस्ते भी जावे समय तक जीओ प्रयास करो इच्छा भी करो पर सक्रिय रहते हैं अगर एक्टिव न रहा जा सके सक्रिय न रहा जा सके तो जीने का अर्थ जाए इसलिए जब हम पर्मेश्वर से आयू की प्रासना करते हैं तो ध्यान लखना चाहिए आयू और उम्र में अंतर है उम्र सिर्फ जीवन की लंबाई को कहते हैं पर आयू का मतलब कुछ और भी है आयू का मतलब लंबा जीवन लेकिन अगर लंबा जीवन हो और शरीर स्वस्थ न रहे तब हम सक्री नहीं रह पाएंगे इसलिए उस लंबे जीवन का मतलब क्या पीमारी के साथ लंबे समय तक जीते रहें लंबा जीवन स्वस्थ शरीर के साथ पर कोई व्यक्ति स्वस्थ शरीर के साथ लंबे समय तक लंबी उम्र तर जीता रहें पर जीवन में कुछ अचीमेंस नहों कुछ कार ये नहों, कुछ उकलब धी नहों कुछ सुख नहों, कुछ सौभाद ये नहों तो भी उस लंबे और स्वस्थ जीवन का कुछ अर्थ नहीं नुकलेगा इसलिए जब भी आयू की प्रार्चना करें तो इसके साथ तीन चीज़ें होती हैं लंडी उम्र, स्वस्थ शरीव और जीवन की उखलब धियां सुफ़र को उठाती है आदरने ये बाबुजी जिनको बहुत लोग बाबुजी सम्मान के साथ बोला करते थो एक तो दो वर्ष की आयू जी करके गएं और आखिर के कुछ दिनों को छोड़कर जिस समय में वो डाक्टर सुनिल जी के पास रहे हैं वैसे तो परिवार के सब लोगों ने उनकी सेवा में और शुश्रुशा में कोई कसर नहीं रखी ज्यान दिजिये हमारे माता पिता का हमारे दादा दादी लाना नामी हमारे बुजर्वों का हमकर रिन होता है और किस बात स्कारिन होता है उन्होंने हमें अच्छा थाना पीना दिया अच्छा अच्छी सुविधाय दी अच्छे पढ़ने लिखने के अवसर दिये ये तो उनका फर्ज था इसे भी आप रिण मान सकते हैं लेकिन रिण अगर उतारना हो माता पिता का तो इसके दो तरीके होते हैं एक अपने जीवन की प्रगटी से आप माता पिता को दादा दाजी को जितनी कंतुष्ट की देंगे जिखले पसंद्धा देंगे उतना आप उस रिण से मुप्त हुए लेकिन सबसे ज़्यादा रिण मुप्त होता है बहुत लोग जीवन में बहुत प्रज़ती नहीं तर पाते बहुत धन ऐशोरे पाते नहीं तर पाते बहुत उची अपत पर नहीं प्रज़ती वो सबसे कीमती चीज थी उनका निस्वार्थ प्रेम विदाउट एन सेल्फिश मुटिक बिना किसी स्वार्थ के हमें जो प्रेम मिला उस सबसे बड़ी दिल दिसम पता थी हमारे माता पिता ने हमें क्यों प्रेम दिया हमारे दादा दादी ने अपना लार की हमें बड़े खूब्सूरत थे इसलिए नहीं तु एक पर हिंचर काट जाता तो सिवाय रोने के हमारे पास कोई चारा नहीं होता हु मौऌ बहुत था नहीं ते बड़े ज्यानवान नहीं थे बड़े स्टुंदर नहीं थे, बड़े बलवान नहीं थे, बड़े गुणवान नहीं थे, हम जैसे दी थे हमें प्रेम मिला, अगर कोई बच्चा mentally retarded होता है, विकलांग होता है, तब भी उसको माता पिता उतना ही प्यार करते हैं, बलकि और ज्यादा प्यार करते हैं, क्यों वो बुजर्ग हो जाएं, तब वो प्रेम, सेवा, शुष्रुशा, शुद्धा, सम्मान बना कर वापस कर देना, आप रिंच से मुक्त होता है, ख्यान दीजिए, अगर आप अफोल्ड कर सकते हैं, तो आप सेवा के लिए नौकर रख दोगे, कोई बुराई नहीं, नौकर नैला देगा, खिला देगा, कपड़े पहना देगा, कपड़े धो देगा, समय पर दवाई देगा, मसाज कर देगा, हाथ पर दवा देगा, सब सेवा कर देगा, शुष्रुशा उन्हें करनी होगी, जिनको उनसे प्यार मिलाए, किसी लिए इंसान की सबसे बड़ी जरूर बैठ रही सकता, फिर भी वो चाहते हैं कि मैं रहू, रखना चाहते हैं वो, बिबस पिता जी, दादा जी, जैसे है वैसे ही रहे, उनका आशीरवान मिलता रहे, बसकाफी है, पास बैठ कर कभी उन्हें प्रेम का इस परश दिए, पास बैठ कर कभी जानना चाहता है कोई हमा बिठाकर बुजुर्ग अपने जीवन के अनुभव साधा करना चाहते हैं, नौजवान उनके पास बैठना नहीं चाहते हैं समय नहीं है, या इच्छा नहीं है हो सकता है बुजुर्ग वही बात सुनाएंगे जो दस साल पहले सुना चुके तस बार सुना चुके को यो भूल जाते हैं, बुजर्व उम्र में प्रेन में ऐसे पिग्मेंस बनने लगते हैं कि पिछली 20 साल की बात याद आती है, जाबियां कहां रख दी, बूल गए, कहीं जाना था, भूल गए, तबा खानी थी, याद नहीं कहां, तो वो भूल जाते ह ये कहानी, ये बात अपने जीवन का अनुभव सुना चुके हैं, फिर भी सुनाएंगे, सुन लो, आपका उसमें कुछ खर्च नहीं हो रहा है, उनको अभिव्यक्ति का सुख मिल गया, एक्स्प्रेशन का रस मिल गया, आपने उनकी बात सुन ली, उनको प्रेम का इसपर् प्रितेन में पिछले 35 साल से एक मूवमेंट चल रहा है, और उस मूवमेंट का बड़ा लंबा चौड़ा नाम है, अगर उसके इनिशियल्स मिला कर पड़ो तो उसका नाम होता है एक्जिट, उससे जुड़े हुए लाखों करोनों की संख्या में सदस्य हैं, और उनका एक जहर देकर पोईजन देकर खत्म कर दिया जाना चाहिए क्योंकि वो देश पर समाच पर बोजें, उन पर बहुत खर्चा आता है, जितना भी हमारी मेडिकल सुविधाये हैं, स्वास्तिकी सुविधायें का 70% बुजर्व लोगों पर खर्च होता है, क्योंकि ज़्याद है तो क्या करें, आपका मन क्या केता है, बुजर्वों को जहर देकर मार दिया दा है, कोई भारती यह नहीं चाहेगा, क्यों? क्योंकि हम उस सिध्धान्त में, उस तरह सोफी में विश्वास करते हैं, जो सत्य है, जो तर्क और विश्वास नहीं, विश्वास नहीं, तर्क औ पर कच्छों पर ठिकी हुई है, जीवन हमारे हाथ में रही है, जिसने दिया है वो ही लेगा, जब तक वहें अपना कर्मफल पूरा कर रहे हैं, जैसे भी हैं, हमें यह अवसर दिया है कि हम सेवा करके और अपने पुम्नि संचित कर लें, अपने बुजर्बों की सेवा आश् अनुभव कर रहे हो, तो आपकी मुसीबत है, उनको नहीं है, कश्टर, और अगर आप उनकी सेवा प्रसन्नता से कर रहे हो, कि हमारा करतव्य हमारे बजपन में इन्होंने हमें, जो कुछ किया जा सकता था, मेक्जिमम सिमा तक हमारे लिए किया है, अब हम इनकी प्रसन्नत के साथ सेवा कर रहे हैं, वो जो प्रसन्नता के साथ की गई सेवा, शुषुषाय बुजर्बों की वो महान पूर्ण में बदलती है, आपका अप्रमने संतित हो जाता है, ब्रिटेन जैसे देश में भी उस एडजिक मूवमेंट को बहुत समर्थन नहीं मिला है, नहीं तो अमान भी ये कानून को जविक्रती नहीं दी है, उसके पीछे वही भारतिये वेधा दार्शनिक का काम कर रही है, जीवन तेने वाला कोई और है, इश्वर के अस्पित्व को सिद्ध करने के लिए मेरे पास पतासों लोजिक और पैक्स है, लेकिन एक ये बात भी काफी है क दिकार के संदेह वादी दार्शने के हर चीज में डाउट करता है, संदेह करता है, आप उसको ये प्रूब नहीं कर सकते हैं कि माईक है, और लॉजिक से आप प्रूब कर भी नहीं सकते हैं, अगर कोई लॉजिक करने पर ही उतारू हो जाए, तो कोई तरीका नहीं है कि करो, लेकिन बस एक पॉइंट है जहां संदेह करने की कोई गुंजाइश नहीं है और वो है आपका अस्तित्व, आप अपने होने में संदेह नहीं कर सकते कि पता नहीं मैं भी हूँ या नहीं हूँ, बगवान है नहीं आप संदेह करो, पर मैं भी हूँ या नहीं ये संदे होई कि हुसकी हमारे होने का प्रमांद देता है जैसे सूरज तूर्च जलाकर आप नहीं देखते है, उसकी रोशनी अपने होने का सबूत है, सबसे वड़ा सबूत है। इसी तरह से हमारा अहसास ये भी बता देता है, ये भी प्रूव कर देता है कि हम शरीर नहीं है, शरीर से अलग आत्मा का अस्तित्व है, कैसे प्रूव होता है, सोचिए, हम मेंसे किसी का हाथ कट जाए, पैर कट जाए, शरीर का कोई भी पाल्ट कट कर अलग हो जाए, तो क्य हम में से किसी का भी अहसास बोलता है कि मैं कट गया, मैं कम हो गया, किसी का अहसास ये कभी नहीं बोलता कि मैं कट गया, मैं तो उतना ही हो पूरा, जबकि शरीर कट गया है, तो अगर मैं शरीर ही होता, तो शरीर के कटने पर, हाथ पर कटने पर मेरा अनुभब ये होता कि मैं कट गया हूँ पर शरीर कट गया कम हो गया तो मेरा हसास ये बोलता है कि मेरे शरीर का एक पार कम हो गया एक हिस्सा कम हो गया मैं तो उतना ही हूँ हम इतने से थे वेज्जानिक बताते हैं सारे सेल्स खत्म हो गए उनकी जगर नए सेल्स ले ले लेते हैं जो निरंतर ये कहती है, मैं तो वही हूँ, मैं तो वही हूँ, तो गवाण श्री Krष्री की कुछ बात आप से कहूंगा, आप समाप सरूँगा, गवाण श्री Krष्णी अर्जुन को संबोदित करते ही विकात आसुनो अर्जुन, इस शरीर में जीवात्मा रहता है और उसकी तीन अवस्थाइं होती है बच्पन, जवानी और गुणापा आत्मा तो वही रहा ना शरीर बदल गया, बच्पन से जवान हो गया जवान से बुणा हो गया एक छलांग और एक शरीर छोड़कर दूसरा शरीर सिन तक इसलिए करते हो माभारत के युद्ध का मैदान सजा हुआ है अर्जुन देख रहा है साथ महारतियों ने मिलुक कर उसके बेटे होनहार अभिमन्यू को 17-18 वर्ष के उस किशोर को नहत्रे किशोर को इसकी हाथ में कोई शस्त नहीं उठा गेद कर मार गिया कीन दिन तक अर्जुन की आँखों से आँखों नहीं रुके कब भगवान श्रीक्रिश्ट कंदे से पकलतार अर्जुन को हिलाया और का कि अर्जुन देखो मेरी आँखों में देखो तुम रो रहे हो और मैं नहीं रो रहा हूँ इसका कारण ये नहीं है कि अभिमन्यू को मैं तुम से कम क्यार करता था कारण ये नहीं है कारण सिर्फ इतना है कि तुम जीवन का केवल एक छोड देख रहे हो कि अभिमन्यू मर गया मैं दूसरा सिरा भी देख पा रहा हूँ कि उसने शरीर के बाद और किस दिल्वी लोग में और इस से आधिक अच्छी शरीप में जन्व ले दिया मैं उसका पहले से अच्छा जन्व भी देख पा रहा हूं इसलिए मैं नहीं रो रहा हूं तम रो रहे हो हम और आथ अगवान शी कृष्श नहीं हो सकते पर हमोरा भगवान शिकरशिंगी परंपरा के संवाहत है उनका दार्शनिक जिन्तम के उपदेश उनके संदेश हमारे साथ है इसलिए उस लोशनी में सोचिए कहा है बाबु उनकारशिंग जीए जो के कहा पर है ज्यान दीजिए ऐसा कभी मत कहना कि वो मर गए ये कहना आपमान जनक है उन्होंने सिर्फ शरीर छोड़ा है और बड़ी शान के साथ, बड़ी गरिमा के साथ अपने जीवन के सब कर्तन्यों को निभाते हुए अपने खेत्र में आस्पात और दोर दोर तक अपने शुब कर्मों का यश पहलाते हुए उन्होंने सिर्फ शरीर छोड़ा है तेन रूपों में एक अच्छा इंसान हमेशा जीवित रहता है एक अपने शुब कर्मों की खुश्बू के रूप में और दूसरे आत्मतक्त्व के रूप में इश्वर की शरण में और तीसरे जब तक वो हमारे दिलों में जिन्दा है जब तक हमारे मन में मौझूद है कब तक ये कहने का कोई अर्थ नहीं है वोगे दिमान अपने बुदर्वों को हमेशा आपने साथ रखिये और उसका तरीका एक ही है शरीर से कभी किसी को आप देर तक हमेशा साथ नहीं रख सकते पर उनके विचारों और संसकारों को समाल सकते उसको हमेशा आपने साथ रख सकते हमारे प्रिये ज़नों के विदा हो जाने के बाद हमारी आप उस जित्रे भी आशू बहते है उन आस्वों के पीछे हमारे मन की तीन भावनाओं की भूमिका होती है एक स्वार्थ, दूसरा मोह, तीसरा फ्रेम स्वार्थ के आसू को रंत सूपते हैं अगर उसे हमारा कोई स्वार्थ कुरा हो रहा था तो स्वार्थ का सब्स्टिट्यूट कुछ रिकल्ट ढूम लेंगे या उसके दिना जीना सीख लेंगे मोह के आसू कुछ देर रहते हैं जिस दिन उन्होंने शरीर छोड़ा उस दिन परिवार के लोगों को जब सूचना मिली सब की आखें गीली हुई होगी लेकिन उस दिन आखों में जितने आसू थे आज कुछ समय बीतने के साथ-साथ आपके आस्वों में कुछ परसेंट कमी जरूर आई है एक दिन आएगा अच्छे मेहने साल भर बीतेंगे मोह के आसू पूरी तरह सूख जाएंगे प्रेम के आसू बने रहेंगे फर्क ये रहेगा कि प्रेम के आसू कभी आँखों में नहीं चलगते मन में छिपे रहते हैं और उनका छिपे रहना जरूरी है जैसे कोई बीज किसी फल या फूल का किसी अनाच का बीज अगर जमीन के उपर पड़ा रहे दिखता रहे तो उगेगा नहीं लेकिन अगर जमीन में दबा दिया जाए छिपा दिया जाए तब वो उगता है पौधा बनता है ग्रिक्ष बनता है फिर से फल लगते हैं फिर से फूल किलते हैं तो प्रेम के आसू कर्व में शरतनी चाहएं मानमी जग्दिश जी को मैंने आज बहुत दुनों बात देखा बिल्कुल बाबुजी की छवी उनके सब बचों में उनकी छवी है छवी तो जेनेटिकली मिल गई लेकिन उनके विचारों और संसकारों की उनके यश और सम्मान की परंपरा को डिस कंटीनूल नहीं होने दो आप में आपस में प्रेम बना रहे कल्पना कीजिए कभी कभी सोचिए हिंदु समाज मृत्यू के बाद भी श्राद्य करता है प्रत्यक वर्ष करता है अपने बुजर्गों को इसमरन करता है कुछनों को खाना खिला कर छुटती पा लेता है ये उसका परपज नहीं है उसका उद्देश यह है कि कभी साल में एक बार बैठो अपने बुजर्गों को इसमरन करो और वो इसमरन आपके जीवन की उन्नती में सहायता करेगा जीवित रहते तो वो आपको प्रेरणा देते ही रहे मृत्यूं की बाद भी उन्से प्रेरणा देते रहे मन में जीवित रखिये imagine कीजिए कभी कभी कलपना कीजिए अगर आज बाबू-जी आ जाएं अगल में एक बाथ पोछ ना बैठकर अगर आज बाबुजी आजाएं तो हमारे आपस के प्रेम को देखकर, हमारे जीवन की प्रगती को देखकर संतुष्ट अनुफ़क कर सकेंगे। अगर जीवन की प्रेंची को देखकर अनुफ़क का सभर आजिवन की प्रतिष्ट अनुफ़क आज री गारे जिसका होगी। गगवान शीक्रष्ण के बेटे का नाम बताईए, प्रद्वन के बेटे का नाम बताईए, अनेरुद्ध, अनेरुद्ध के बेटे का नाम बताईए, मुझे नहीं मालूम है, बागवत पुरान उठाईए, उसमें बारा पीडियों का उलेख है, बारा जेनेरेशन के रहनी कह कोई नहीं मालुम लेकिन हम जो उनके विचारों और संस्कारों को समानते हैं और अगर कोई प्रश्ण उठाएगा हम उनके यश पर कलंक नहीं लगने देंगे जो यह हसास मन में रखता है वो उनका सब्सक्राथिकारी है तो आदर्निया बागु उनकार सिंजी एड्वोगेट का कुछ बहुत थोड़े परसेंट में मैं भी अपने को उत्राथिकारी में कोई करता हूँ समाने बागु रामजी शास्टरी जब अलिगर्ण में बारसनानी कॉलेज में प्रोफिसर से तब उन्होंने आग्रा करके मुझे कहा कि नहीं अगर तुम एम्मे करोगे तो मेरे साथ ही करोगे मेरे कोलेज में परके मेरे कुल वह कुल में रहे थे कि रहे थे तो वहां की लागे रिकारी का उन्हें स्टेमाल करना था और कभी कोई बहुत बहुत फिलस्टरी और प्रिष्टी विद्या में रोटी रखने कभी स्रिश्टी विद्या के वास्त् Hammiess, पो जानना चाहें तो दक्रदाबुराम शास्त्र की किताब उसको पढ़नी पड़ेगी, इंग्लिश में वैदिक कॉस्मों गले, तो उनकी प्रेरनाएं मुझे भी प्राप्त होती रहे हैं, और आपको में एक निजी बाद से आप से शेयर करना चाहूंगा, वो मुझे आचायर जी नहीं कहते थी, मैं तो उनके यानि बहुत छोटी उम्र में था, तो मुझे वागीश बाबु कहते थे, बाबु क्यों मुझे लगाते थे, मुझे नहीं मालम, ये उनके प्यार प्रकट करने का एक तरीका होगा, तो कहते थे कि मैं तुमने एक जलब लेखता हूं, कि तुम कभी अपन कि जीवन का जो मुल्यांकन है इस बात से नहीं होना चाहिए कि व्यक्ति कितना धनवान था, कितना बल्वान था, कितने उसके पद पर बैठा हुआ था, कितनी जनीन जायदा छोड़ करके गया है, इससे उसका असली मुल्यांकन नहीं होता है, किसी भी व्यक्ति का जितने भी लोग उसे जानते थे, जो भी उसके परिशे के दाइरे में थे, उनके दिलों पर उसने प्रेम के कितने गहरे निशान शोड़ करके गया है। जब भी हुआ था पांसात वर्ष पहले तो वो आये चल करके शायद पतानी जगदेश जी साथ थे ये कौन साथ में थे, तो मेरे घर पर भी आये और बड़ी देर बैठे बात्चीत की, तो वो मेरी उनके साथ आखरी घेट थी। लेकिन ज़सा कि मैं आप से निविदन किया वो हम सब के हर्देओं में सदा जीदित रहेंगे और अपने कर्म आचरण से उनके यश और सम्मान को निरंग करता देते हुए हम सब से उत्राजिकारी बने इन ही शत्नों के साथ बैंदेश आत्मा के प्रतित अपने शत्ता को मन्ना सुख परता हूँ, ओ, शाम्ते, शाम् आरी जगत के अंतराश्ची विद्वान ड़्टर वादिश कुमार जी ने इस छेत्र के इस जन्पर के प्रदेश के और भारत वर्ष की शाम रहे आमकार सिंग्यादव एडवोकेट को अपनी बहुत ही विद्वत्वा पूल सद्धास जली अर्पित की है आचार जी कहीं कि एक एक शब्द शायद जब तक हम लोग इस धर्थी पर रहेंगे तब तक याद रहेगा और भावु आमकार सिंग्यादव एडवोकेट अभीजय सावेदेजी बता रहे थे कि उनके नाम से संकर नगला का नाम जाना जाता था पूरे अलीगर जर्पड में बस लोग ये कह देते थे हम उनकार सिंग्यादव जी के गाउं के है इतना ही परियाद तो होता था ऐसी महान पुर्ण्यात्मा को आचार जी ने इतने दूर से आकर के जैसा भी आचार जी ने बताया इसके लिए यह पूरा परिवार आचार जी का सदारी रहेगा आप सब जानते हैं साइद हमारे छेत्र में इतनी बड़ी दिवूती न तो पहले हुई और आगे इतनी बड़ी दिवूती की संभा बना नहीं है आप लोग जहां पर बैठे हैं चौदरी चर्म सिंग जो देश के प्रदार मंत्री रहे वो बाबुजी के समय यहीं आकर के नास्ता करते थे नारंग उत्तिवारी जो कईवार मुख मंत्री रहे मलांसिर यादम जी अभी भी जीवित है कईवार मुख मंत्री रहे खड़े होकर के बाबुजी को नमस्ते किया करते थे वो स्वेब राजनीत के छेत्र में रहे लेकिन उनों ने जो सत्य का सुरुप्ता उसको कभी नहीं छोड़ा चाहे कितना ही बड़ा राजनेता हो ओमका सिंग आदव जी ने उसको सत्य बात ही कहनी थी और उनके जीवन का जो चुपाऊँ आसत्य था आज आचाहर जी ने जो तीन बाते बताई हैं उत्तरा अधिकारी के लिए वो बास्ता में बहुत ही प्रेना दायक हैं मैंने आचाहर जी को बहुत बार सुना है लेकिन जो आज आचाहर जी ने बोला है वो कभी नहीं सुना आचाहर जी के मुझसे इसलिए सज्जना आप सब लोग जो इतनी बड़ी संख्या में यहां पर आये हैं यह जरूर ध्यान रखना बाव उमकार सिंह यादव एड़ोकेट के जीवन के जो बहुत ऐसे महत्तुपूर किस्से हैं उन्होंने गरीब से गरीब व्यक्ति आगया उसकी भी साहिता की और अमीर से अमीर धनवां से धनवार व्यक्ति आगया उसकी साहिता के लिए हमेसा तयाद हैं सज्जनों आचार जी के वक्तव के बाद कुछ और बताने की जुरूत नहीं है मैं बस एक निवेदम करना चाहता हूँ जैसा आचार जी ने भी संकेत किया है उनकी पाँचों सोयों की पुत्रियां तीनों सोयों की पुत्र अब इनके उपर विसेश जुम्मेदारी है बाभू जी के स्कुल परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए तो आज समझनें ये जरूर वृत ले करके जाएं जरूर संकल्प करके जाएं इस परिवार के लोग हमेशा बाभू जी के जीवन के जो अच्छे बुण थे उनको अपने जीवन में सदा सदा अपनाते रहेंगे सजनों जैसा अवेदेजी कह रहें कि उनका अंतिम संस्कार जैसे बड़े-बड़े राजा महराजाओं का होता इसी प्रकार से हरित्वार में गंगा के किनारे पर संपन हुआ यह जरूरी नहीं होता कि जिसके बहुत कपड़े के मिलों बहुत धनवान व्यक्ति हो तो अंतिम संस्कार हो जाएगा यह जरूरी नहीं है यह उस व्यक्ति के जीवन के पुन्यों का ही फल था कि उनका अंतिम संस्कार भी बहुत अच्छे प्रकार से संपन हुआ और आचार वागिज जी लोग एक-एक साल से परिशा रहते हैं आचार जी हमारे यहां पर आ जाए देख-देख साल पहले आचार जी का समय लेते हैं समय नहीं मिल पाता मुझे लगता है यह बावु उमकार सिंग यादव जी एडवोकेक की पुन्यों का ही प्रताप है कि आचार जी स्वय में हाँ चल करके आए और स्वय मुनों ने शद्धा सुमनर्टिक किये सर्जनों जैसा इस परिवार के बारे में आप सब को पता है ये सरश्टी का विद्ध्या का साख्षाद परिवार है इस परिवार में जहां पर सब अपनी शिक्षा के माध्यम से समान का मार्व दर्शन करते हैं वही पर अब और जादे जुम्लेदारी है क्योंकि बड़े परिवार के बच्चों को बहुत साधानी से चलना होता है क्योंकि उनको उस परिवार को उतना इस्तर मैंटेन करने के लिए बहुत जादे मेहनत करनी पड़ती है तो आज सब्जने जरूर शंकल्प ले करके जाएं कि हम सब दिवन्दत पवित्रात्मा उनकार सिंग यादव एड़ोकेट के जीवन से जरूर प्रेना लेंगे और उनके जीवन से प्रेना लेकर के अच्छे मार्व पर ही चलने की कोशिश करेंगे इसी के साथ ही मैं अपनी बानी को विरान देना चाहता हूँ और ये पूरा यादव परिवान आप लोगों का सदा रही रहेगा कि आपको लोग इतनी बड़ी संख्यामे